दोस्तों, मेरे साथ ये पौधा देख रहे हैं या मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये छोटा सा पौधा है। इसके बाद ये स्टेज आता है, इसके बाद तीसरा स्टेज फूलों से भर जाता है। आप कहेंगे इसमें क्या खास है, पौधे में फूल तो आता ही है, लेकिन नहीं, पौधे में फूल तो सब में आता है, लेकिन ये जो पौधा है, आप अब ये देखिए कि ये छोटी सी थैली में लगा है। जब इसको हम 10 से इंची 8 इंची के गमले में लगाएंगे तो इसमें जो है सैकड़ों फूल एक साथ आएगा। और इसकी खासियत देखिए, एक कली है, ये दूसरी है, और आप ये देख रहे हैं तीसरी, चौथी, ये देखिए लगातार निकलता आ रहा है। तो जैसे हम इसको शिफ्ट करते हैं, लगाते हैं, मटेरियल जो इसका सॉइल मिक्स है ऐसा देते हैं तो फूल भर के आ जाता है। और फूल भर के आने के साथ सबसे बड़ी खासियत ये है, हमारे मैरीगोल्ड की तरह दो महीने में नहीं ख़त्म होता दोस्तों। ये ले करके अभी लगा लें इस दिसंबर के महीने में, और दिसंबर से ले करके ये समझिए कि मई तक ये फ्लावरिंग करता रहेगा। अगर सेमी शेड में रख दिया तो हो सकता है जुलाई अगस्त तक भी फ्लावरिंग देता रहे। तो खासियत इसकी ये है। तो आइए जानते हैं, ज़्यादा देर ना करते हुए हम इसको लगाने का तरीका, क्या हम इसका सॉइल मिक्स रखेंगे कि ये जो है एक पौधे पे ही पाँच पाँच सौ फूल हमारे दे सकेगा ये पौधा। उससे पहले मैं आपको बता दूं, हमारा चैनल है Sameer Singh Garden, यूट्यूब पे आप उसको सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की नई नई इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। अगर कोई कोर्सेज चाहते हैं ज्वाइन करना तो हमारी जो वेबसाइट है वो है Sameer Singh garden dot com के नाम से, वहाँ पे विजिट करके आप कोर्सेज ले सकते हैं, मटेरियल परचेज कर सकते हैं, या जो भी जानकारी चाहिए आपको मिल सकती है। तो दोस्तों ये देखिए पौधा, और इसको लगाने की संपूर्ण विधि मैं बता रहा हूँ आपको, ताकि आपको जो है वो दो चार फूल की बजाय सैकड़ों, मतलब 500 फूल तो कम से कम आपको मिले और मज़ा आ जाए देख करके। इसके कलर भी कई होते हैं, आठ से दस कलर होते हैं दोस्तों, और बिल्कुल सूरजमुखी यानी कि सनफ्लावर की तरह दिखता है, लेकिन सनफ्लावर इतना बड़ा होता है और ये थोड़ा साइज़ में छोटा होता है, लेकिन नंबर ऑफ फ्लावर्स बहुत आता है। सनफ्लावर की हाइट ज़्यादा होती है और इसकी हाइट ज़्यादा ज़्यादा छः इंची आठ इंची जाएगी, इससे ऊपर हाइट नहीं जाती है। ये साइड बाय साइड फैलता है। जैसा कि देखिए दूसरा पौधा भी मेरे पास रखा है, इसमें भी देखिए इतना सा पौधा है और ये देखिए ये कली जो है इसकी बन के निकलनी शुरू हो गई है। तो ज़्यादा देर ना करते हुए हम मिट्टी बना लेते हैं। इसका कैसे बनाना है, ये हम क्या करेंगे, नॉर्मल गार्डन सॉइल लेंगे। ये देखिए ये नॉर्मल गार्डन सॉइल है। अब उसमें गार्डन सॉइल में सिंपली नहीं लगाना है। इसके लगाने के दो तरीके हैं, मैंने जैसे दिखाया, एक तो ये छोटा पौधा है वो लगाएं, इन थैलियों में हमने लगा दिया था। तो हमारी थैलियों में लगाने की मजबूरी है। मजबूरी क्या है ये भी जान लें। आप हमारा गार्डन देख रहे हैं, गार्डन में क्या है, पूरा जो है डेलिया और गुलदाउदी यानी कि क्रिसेंथेमम एंड डेलिया, दो प्लांट्स, पूरा गार्डन हमारा भरा हुआ है इससे। तो हमारे सारे गमले ऑक्यूपाइड इसमें हो गए। अब हमें अगले सीजन को लगाने के लिए समय नहीं मिलेगा, तो हमने क्या किया है, इन थैलियों में लगा के तैयार कर लिया है।
ऐसी हमने लगभग 700-800 थैलियाँ तैयार की हैं हर वैरायटी की, ताकि अब हम क्या करेंगे, जैसे अब क्रिसेंथेमम का गुलदाउदी का टाइम ख़त्म हो रहा है, ऐसे हम उनको उखाड़ेंगे, मदर प्लांट को अपनी ज़मीन में शिफ्ट कर देंगे और उन गमलों में इसको लगा करके फरवरी मार्च में फिर बम्पर गार्डन हम तैयार कर लेंगे। आप भी कर सकते हैं बिल्कुल। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। ये हमने गार्डन सॉइल लिया और गार्डन सॉइल सिंपली नहीं लेना है, इसके अंदर ताकत भी होनी चाहिए। सबसे पहले देखिए ताकत के लिए क्या है हमारा, ये लीफ कंपोस्ट है। लीफ कंपोस्ट को हम कितना मिलाएंगे, ये 8 इंची का गमला हमने लेना है, उसके लिए कम से कम हमारा 4 मुट्ठी लीफ कंपोस्ट इसमें मिलाएंगे। 1 2 3 4। अब 4 मुट्ठी लीफ कंपोस्ट मिला दिया। आप कहेंगे लीफ कंपोस्ट ही क्यों, वर्मी कंपोस्ट भी है, गोबर खाद भी है। बिल्कुल सही, आप बिल्कुल सही है, मैं यहाँ पर गलत हूँ। लेकिन जानिए, एक आदमी सिंपल रोटी खाता है और एक जो है दूध रोटी घी लगा करके और पनीर की सब्जी खाता है, तो वो फ़र्क पड़ जाता है। तो प्लांट के लिए ये जो आप देख रहे हैं ये एज it is paneer या देसी घी की तरह काम करता है। और जो दूसरा आप लेंगे, गोबर खाद लेंगे या वर्मी कंपोस्ट लेंगे, वो देसी घी की तरह नहीं करेगा, वो डालडे की तरह करेगा, बट करेगा काम। तो चॉइस आपकी है। दूसरा हम लेते हैं कैल्शियम पाउडर। कैल्शियम पाउडर क्या है? बोन मील यूज़ करते हैं, बट मैं बोन मील यूज़ नहीं करता हूँ बिल्कुल भी, फंगस आ जाता है उससे। तो ये कैल्शियम पाउडर हमने लिया, कैल्शियम, फास्फोरस और जिंक इसमें नेचुरल फॉर्म में है। ये हम मात्र एक गमले के लिए 2 मुट्ठी लेंगे और इस गमले में 1 साल तक दोबारा नहीं डालेंगे, चाहे दूसरा भी लगाना हो, क्योंकि कैल्शियम की जो वैलिडिटी होती है वो साल डेढ़ साल तक आराम से रहती है। तो ये ले लिया हमने। कैल्शियम क्या करेगा, इसकी जो डंडियाँ हैं उसको स्ट्रेंथ देगा। आप इसमें भी देख रहे हैं, आप ये देखिए मुड़ेगा नहीं, ये देखें एकदम टाइट इसी तरह से रहेगा और पौधा स्ट्रेंथ आएगा, जैसे हमारी हड्डियों को मजबूत करता है। अब तीसरी चीज़ क्या डालेंगे, तीसरी चीज़ डालेंगे हम ये नीम खली। अब आप पूछिए नीम खली क्यों डाल रहे हैं? नीम खली हमने 2 मुट्ठी डाल दी। नीम खली का एक तो कीड़े नहीं लगेंगे, फंगस नहीं लगेगा, और दूसरा ये देखिए जो पत्तों में आप चमक देख रहे हैं, शाइन देख रहे हैं धूप पड़ने पे, इसमें हमने कोई क्रीम नहीं लगाया। इसमें से जो नीम ऑयल निकलेगा वो इनको शाइनिंग का, जैसे हम क्रीम पाउडर लगाते हैं ऐसा काम करेगा। तो इन तीन चीज़ों को मिला करके अब हम इसको मिट्टी को कर लेते हैं तैयार। ये देखिए मिट्टी तैयार हो रही है हमारी। अब ये तो मिला लिया, लेकिन हर जगह हमारी मिट्टी इतनी सॉफ्ट नहीं होती है। जैसे हैदराबाद में चले जाएं, मुंबई में चले जाएं, तो वहाँ लाल मिट्टी बहुत हार्ड होती है। तो उसमें इन तीन चीज़ों के अलावा आपको राइस हस्क यानी कि चावल का छिलका होता है वो मिक्स कर लेंगे, मिट्टी हल्की हो जाएगी। जितना इसका रूट भागेगा, अभी मैं रूट भी दिखाऊंगा आपको, उतनी प्लांट ग्रोथ करेगा, तो वो ज़रूर मिला लें। गमले में देखना है कि होल, होल का जो बहुत बड़ा योगदान है, बहुत बड़ा रोल है। कारण क्या है, इसके पानी जो ड्रेन होता है वो, और नीचे से जो गैसेज हैं वो भी निकलनी होती है। तो आमतौर पे ऐसे ही लगा देते हैं, होल तो हैं लेकिन ये छोटे हैं, कोई मिट्टी का कण ऐसा है इसको बंद कर देगा। इसको हम थोड़ा बड़ा कर देते हैं ऐसे, देखिए सिंपल, छोटा तो हुआ है लेकिन थोड़ा कम है, तो इसको हम ये 4 होल को बड़ा कर लेते हैं दोस्तों, बाकी के छोटे होल छोड़ देते हैं। तो ये हम मिट्टी इसमें डालेंगे। अब हमारी मिट्टी इसमें भर ली। दो मैंने तरीके बताए आपको। एक तो बताया मैंने ये गमले को हमने पूरा भरना है। पूरा भरने का मतलब क्या है कि ये ऊपर से ये उंगली की जो एक गिठ है ये इतना खाली रहना चाहिए। हम क्या करते हैं, आधे गमले में मिट्टी में देखा मैंने, अक्सर लोगों का देखा है पौधा मर रहा है, आधे गमले मिट्टी में पौधा नीचे लगा देते हैं। ये पौधा मानिएगा यहाँ नीचे कोने में लगेगा तो हवा ऊपर से क्रॉस हो जाएगी, इसको मिलेगी नहीं, तो इस तरह पौधा मरता है। तो इस तरह से इतना भर के इस गमले में ऐसे इस पौधे को आप लगा सकते हैं। ये देखिए, और पानी थोड़ा डालेंगे तो चलेगा। लेकिन आज हम लगाने वाले कैसे हैं कि जो ये हमने लगाया है ऐसे लगाना है। तो अब हमने इस तरह लगाया है और पानी डालना है, तो हम इस फ्लावर फूड का इस्तेमाल नहीं करेंगे। बहुत से लोग पूछते हैं क्या मिट्टी में मिलाना है, क्या करना है, तो इसीलिए मैं क्लियरिफाई कर रहा हूँ। ये हमारा फ्लावर फूड है, जो 10 फ्लावर आते हैं उसको 100 फ्लावर देने की कैपेसिटी पैदा कर देता है प्लांट में। तो इसको हम इसमें नहीं डालेंगे क्योंकि छोटा सा पौधा है। ऑलरेडी हमने जो फर्टिलाइज़र डाल दिया है वो इसके लिए अभी सफिशेंट है जब तक कि बड़ा नहीं हो जाए। जब ये बड़ा इस कंडीशन में आएगा तब इसके चारों साइड में हम इसकी रूट फिलिंग करेंगे। अब एक देख लिया तरीका, दोनों ही तरीका बता दूं क्योंकि कई लोग नर्सरी से लेके आएंगे बड़ा पौधा ऐसा, और कई लोग ऐसा लेकर के आएंगे, तो दोनों को ही बेनिफिट मिलना चाहिए। अब हम लगाना है इसको, तो हम क्या करेंगे, इसकी मिट्टी कम कर लेंगे। ये देखिए, ये मिट्टी हमने कम कर लिया इस पौधे को लगाने के लिए। और अब इसको थोड़ा सा, जैसे नर्सरी से लेके आए हैं आप, तो इस थैली को ऐसे टाइट करना है, थोड़ा सा दबाना है। और ये देखिए, ये पौधा हमारा बिल्कुल सही सलामत निकल आया, ये मुरझाएगा भी नहीं और बिल्कुल सही चलेगा। ये ज़्यादा डाउन हो गया तो एक मुट्ठी मिट्टी हम और डाल लेंगे और फिर हम देखेंगे कि क्या ठीक है ऐसे। तो ये थोड़ा ऊंचा लग रहा है, थोड़ा और डाउन कर देते हैं। तो ये हमने डाल दिया। अब फ्लावर फूड का इस्तेमाल हम इस पौधे में साथ के साथ कर सकते हैं क्योंकि रूट इसकी ऑलरेडी डेवलप है, पौधा बड़ा है, इसको न्यूट्रिशन की ज़रूरत है। तो हमने रखा और इसको थोड़ा-थोड़ा हम साइडों में ऐसे मिट्टी डाल के, इसके बाद हम इस फ्लावर फूड को लेंगे एक मुट्ठी, और ये देखिए एक डाला और दूसरी मुट्ठी हम ऐसे डाल देंगे। ये देखिए, ये डल गया। अब, अब हमने क्या करना है, पौधे में बाकी जो मिट्टी डलनी थी वो डाल के इस खाद को ढक देना है और फिर हम डालेंगे इसमें पानी। अब देखिए कितना सुंदर लग रहा है लग के। तो नर्सरी से भी लेकर के अगर आते हैं तो आप इस तरह लगाएंगे, आपका पौधा नहीं मरेगा, बिल्कुल नहीं मरेगा। और अभी से लेकर के मई जून तक ये फ्लावरिंग करता रहेगा। बस जब धूप हो तो थोड़ा सेमी शेड दें ताकि ये पौधा अपने आप को फ्लावरिंग से रोक ना पाए। तो ये दोस्तों हमने लगा दिया। पानी बहुत ज़्यादा नहीं, पाइप से पानी नहीं डालना चाहिए जब ऐसे पौधा लगाते हैं। तो ये हमने लगभग एक लीटर का लिया है और इसके अंदर हम 300 सौ एम एल के आसपास पानी डालेंगे। देखिए तीन सौ एमएल पानी डालेंगे, बस इसका जो जड़ गिल्ला हो जाएगा और पानी गमले से बाहर नहीं निकलेगा। अब वेल ड्रेन सॉइल का मतलब आप देख लें, मैं बताता होता हूँ, लेकिन कई लोग देख पाए हैं, कई लोग नहीं देख पाए, पूछते हैं क्या होता है। तो अभी देखिए पानी जो हमने डाला है, विद इन अ मिनट ये सारा पानी गमले के अंदर मर्ज हो जाएगा, मतलब कि ये अंदर सिप कर जाएगा। लेकिन मैं आपको दिखाऊंगा कि इतना जो पानी हमने डाला है वो गमले से बाहर बिल्कुल नहीं आएगा, नीचे से अंदर ही रह जाएगा। ये देखिए बिल्कुल सीप करके अंदर चला गया है। और नीचे में देखिए मेरा हाथ सूखा हुआ है और मैं लगाता हूँ, देखिए बिल्कुल पानी की एक बूंद भी बाहर नहीं आई है। तो ये जो राइट तरीका है, ये तरीका आप लगाएंगे और जैसा मेरा गार्डन आप देखते हैं वैसे ही फूलों से भर जाएगा। और इन सभी के फूल में आने वाले समय में आपको ज़रूर दिखाऊंगा। साथ ही कुछ झलकियां मैं दिखाता हूं कि अभी जो लगे हुए हैं उनमें कैसे फ्लावर आ रहे हैं, जो इस सीज़न के हैं, जो कि मार्च, फरवरी मार्च में आना चाहिए, वो अभी आ रहे हैं। तो दोस्तों जैसा कि।